Himachal Pradesh public service commission प्रारंभिक परीक्षा 2019 का ये क्वेश्चन पेपर है, जिसकी एग्जामिनेशन 2020 में हुई थी। पेपर वन समान अध्ययन है। प्रारंभिक परीक्षा में वन थर्ड मार्क जो होता है निगेटिव होता है, ये ध्यान में रखना होगा। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं, डिटेल्स में हम लोग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, which one of following was not an Arya Samajist. निम्न में से कौन आर्य समाजी नहीं थे? तो आंसर इस बाबा रामचंद्र जो है वो आर्य समाजिस्ट नहीं थे। निम्न में से कौन सा संगठन सबसे बाद में स्थापित हुआ है? तो सबसे पहले हम लोग इसका क्रोनोलॉजी देखेंगे। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ 1925 में हुआ था, हिंदू महासभा 1915 में हुआ था, सत्य शोधक समाज 1873 में स्थापित हुआ था एंड हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन अक्टूबर 1924 में हुआ था। और जो हिंदुस्तान रिपब्लिकन सोशलिस्ट एसोसिएशन जो था इसका फाउंडेशन 1928 में हुआ था। इसी एचआरए को एचआरए से कर दिया गया था 1928 में, लेकिन एचआरए दिया गया है तो इसका तो 1924 होगा ना। अब क्रोनोलॉजी में यदि रखते हैं तो सबसे पहले 1873, फिर 1915, 1924 एचआरए एंड फाइनली 1925। तो इसका फाइनल आंसर हो जाएगा Rashtriya Swayamsevak Sangh. When was the vernacular press act passed? 1878 में हुआ था लॉर्ड लिटन के द्वारा। उस समय ये governor general and viceroy of India था और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को 1882 में रिपील भी कर दिया गया था लॉर्ड रिपन के द्वारा। पाबना विद्रोह जो 1873-76 के बीच में हुआ था, कब कहाँ हुआ था? तो बंगाल में हुआ था। In which year was the first session of the chamber of princes held? 1921। इसका आंसर हो जाएगा option C is correct answer. Famine policy जो 1880 में गठित हुई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? तो रिचर्ड स्ट्रेची थे। ये भी हम लोग देख लेते हैं जो ऑप्शन में है। जेम्स लॉयल जो था ये भी अकाल से ही रिलेटेड है, फेमाइन कमीशन ही है, 1897 में गठित हुआ था। एंथोनी मैकडोनल्ड जो है 1900 में गठित हुआ था। और ये जॉन लॉरेंस जो है ये वायसराय था 1866 में। इसके समय में भी फेमाइन कमीशन गठित होती है। उस फेमाइन कमीशन का जो अध्यक्ष था वो था कैंपबेल कमीशन। अध्यक्ष जो था कैंपबेल था, उसी के नाम पर कैंपबेल कमीशन गठित हुआ था 1866 में। जॉन लॉरेंस के अध्यक्षता में कोई गठित नहीं हुई, हुई थी कमेटी फेमाइन की, ये तो वायसराय था उस समय। Next question, question number seven देखते हैं। 1927 में ब्रसेल्स में हुए कांग्रेस ऑफ ऑप्रेस्ड नेशनलिस्ट्स में निम्नलिखित में से कौन उपस्थित थे? तो जवाहरलाल नेहरू इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। What was Ulgulan, यानी कि जो उलगुलान है वो क्या है? अठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ में हुआ था बिरसा मुंडा के द्वारा, ये मुंडा रिवोल्ट है।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। Which one of following organisation was the last to be established? Same जैसा क्वेश्चन नंबर टू था उसी तरह से ये भी पूछा गया है, यानी कि क्रोनोलॉजी काफी इंपॉर्टेंट है। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन 1866 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था। मद्रास महाजन सभा ये हुआ था 18, ये जो एस्टेब्लिश्ड हुआ था 1884 में हुआ था ये। और इंडियन एसोसिएशन जो है 26 सितंबर 1876 में हुआ था। पूना सार्वजनिक सभा 2 अप्रैल 1870 में हुआ था, एमजी रानाडे एंड गणेश वासुदेव जोशी के द्वारा हुआ था, गणेश वासुदेव जोशी के द्वारा। तो अब जब हम लोग क्रोनोलॉजी इसका करेंगे तो सबसे पहले 1866 आएगा, फिर 70 आएगा पुनः सार्वजनिक सभा, फिर एसोसिएशन आएगा इंडियन एसोसिएशन 76, और लास्ट में क्या आएगा मद्रास महाजन सभा 1884। तो सबसे लास्ट में कौन सा हुआ था? Option B is correct answer इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने ब्रिटिश संसद में कब यह घोषणा की कि जून 1948 तक उत्तरदायी भारतीयों के हाथों में सत्ता हस्तांतरण कर दिया जाएगा? यह सेकेंड फरवरी 1947 को किया गया था। उस समय जो प्राइम मिनिस्टर था, प्राइम मिनिस्टर एटली था। सचिंद्र सन्याल ने बंदी जीवन लिखा है। Not a soil type in India, कोई जो है वो इंडिया में सॉइल टाइप नहीं है। एरिड सॉइल होता है, पिट सॉइल होता है, लेटराइट सॉइल होता है। जालंधर दोआब के बीच में कौन सा एरिया, जालंधर दोआब जो है किन दो नदियों के बीच में पड़ता है? तो ये ब्यास और सतलज रिवर के बीच में पड़ता है। तो option D is correct answer. Question number fourteen देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में जो है ये कहा जा रहा कि निम्न में से कौन पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है? तो अरमा कोंडा। ये पूर्वी घाट पूछा जा रहा है। ये जो अपना साउथ एशिया है, ये साउथ इंडिया है, उसका ये पार्ट ईस्ट है और ये पार्ट वेस्ट है। वेस्टर्न घाट में नहीं पूछा जा रहा, ये ईस्टर्न घाट में पूछा जा रहा है। वेस्टर्न घाट का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो है अनीमुदी, और साउथ इंडिया का भी जो सबसे ऊंचा है अनीमुदी ही है, जो कि वेस्टर्न घाट में है, लेकिन इसमें पूछा गया है ईस्टर्न घाट, तो इसका आंसर हो जाएगा अरमा कोंडा। खेतड़ी जो है काफी फेमस है कॉपर के लिए, राजस्थान में है, कॉपर माइंस है खेतड़ी। फोर्टी नाइन्थ पैरेलल जो है वो कनाडा और यूएसए के बीच में है। लीना रिवर जो रसिया में है उसका वो कहाँ मिलती है? वो लेप्तेव सागर में मिलती है, यानी कि इसका माउथ जो है वो लेप्तेव सी है, मतलब जहां पे ये मिल जाती है, ओरिजिन नहीं, इसका माउथ है लेप्तेव सागर। बारेन फॉल जो है कहाँ है ये? तो ये ईस्टर्न हाईलैंड्स में है। ईस्टर्न हाईलैंड जो है ऑस्ट्रेलिया का, वहां पर है ये। Winnipeg in Canada is famous for मुलायम लकड़ी संग्रह के लिए ये जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लेते हैं। भारत में मानव विकास सूचकांक के निर्माण में निम्नलिखित चर या कारकों में से किसका उपयोग नहीं किया जाता है? तो मॉर्बिडिटी को यानी कि रुग्णता को नहीं यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब क्या है? प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब है श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में हम लोग कौन सा पैरामीटर जो है वो उपयोग नहीं करते हैं, नहीं पूछा गया है। हेल्थ, शिक्षा और आर्थिक संसाधनों पर कमान ये हम लोग करते हैं, लेकिन सेक्स रेशियो जो है नहीं करते हैं, तो इसका आंसर ए हो जाएगा क्योंकि नहीं पूछा है। संकल्प जो है किसके लिए है? तो ये market relevant training to youth के लिए था ये। Golden rule of fiscal policy in India is, ये है केवल सार्वजनिक निवेश के लिए उधार लेना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्नलिखित में से कौन प्रबंधन प्र-, प्रदर्शन संकेत का एक उदाहरण है? So answer is option A, इसमें हो जाएगा raw material used per unit of product. Question number twenty six देख लेते हैं यहीं पर। Dimension of corporate social responsibility, social responsibility का कौन सा डायमेंशन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, परोपकारी। एनजीओ वाले जो क्वेश्चंस है इसमें जादुई गोली हो जाएगा। ये पूछा गया है कि एनजीओ को विकास प्रक्रिया में मौजूद समस्याओं पर ध्यान केंद्रित करने और ठीक करने के लिए के रूप में मान्यता प्राप्त है, तो वो जादुई गोली के तौर पर है। Which of the following is the primary goal for sustainable development? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्सर्जन और कचरे को नियंत्रित करना। क्वेश्चन नंबर 29 देख लेते हैं। Eco mark label of India एक मिट्टी का बर्तन होता है, इसका structure. Question number 30, mass extinction of species do not occur due to which of the following factors? तो शिकार से रिलेटेड नहीं है ये। ये 40 वाट इलेक्ट्रिक बल्ब है, जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर 7.2 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32 जो है इसका आंसर 200 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 33 देखते हैं। Dental alloy used for teeth filling containing, दांत, दांतों को भरने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला दंत जो है दंत मिश्र धातु है, कौन सा है वो? चांदी, पारा, टिन, तांबा और जस्ता का यूज करता है लोग डेंटिस्ट दांत को भरने के लिए। 34 में जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पानी की कठोरता के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो कैल्शियम नाइट्रेट जो है नहीं जिम्मेवार है। पौधे, पौधों के विभिन्न अंग जिसमें ल्यूकोप्लास्ट मौजूद है, जड़ और भूमिगत तना वो होता है। टेरिडोफाइटा में नहीं होता है। फ्लावर्स फ्लावर्स में नहीं होते हैं टेरिडोफाइटा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं, जानवरों के किस समूह में शरीर की गुहा खून से भर जाता है? आर्थ्रोपोडा इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी से अक्सर खिलाड़ियों में ऐंठन होती है, इसका कारण है पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में रूपांतरण। Option B is correct answer. Question number thirty nine देख लेते हैं यहीं पर, प्राकृतिक भौगोलिक रूप से हिमाचल प्रदेश में पालमपुर, धर्मशाला और जोगिंदर नगर निम्न में से किस क्षेत्र में आते हैं? सो आंसर is आर्द्र समशीतोष्ण, वेट सब टेम्परेट। सन 1948 में निम्न में से कौन सी रियासत या ठकुराई महासू जिले का भाग नहीं बनी? सो आंसर is आनी। अब हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पे दिखेंगे। जाहौर हिमाचल प्रदेश के किस जिले का तिब्बती नाम है? So answer is Mandi. Question number 42 देखते हैं, हिमाचल प्रदेश की बर्फ से ढकी किस चोटी की बनावट स्विट्जरलैंड की मैटरहॉर्न जैसी है? तो गेफांग। क्वेश्चन नंबर 43, निम्न में से कौन सा जुगल सही नहीं है? सो स्वांगला झांझरा। क्यांग जो है वो मैच करेगा किन्नौर से, किन्नौर से है। झांझर जो है ये मैच करेगा चंबा से। किकली और भांगड़ा जो है ऊना से, और झूरी जो है सिरमौर से। तो इस तरह से मैच करने के बाद हमारा इसका जो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। लोहड़ी को राज्य त्योहार घोषित किया गया है और 13 जनवरी 2010 को प्रदेश का प्रथम लोहड़ी त्योहार किस जगह मनाया गया था? परागपुर। निम्न में से किस मंदिर का निर्माण आहुक और मनयुक दो व्यापारियों द्वारा किया गया था? तो बैजनाथ मंदिर के द्वारा किया गया था। ये बैजनाथ मंदिर का निर्माण इन लोगों ने किया था। क्वेश्चन नंबर 47, निम्न में से किस गोम्पा के पुस्तकालय में कंगयूर और तंगयूर का सबसे बड़ा संग्रह है? तो करदंग गोम्पा। क्वेश्चन नंबर 48, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? So answer is option A जो है ये सही नहीं है और जो तीनों है वो सही है। क्वेश्चन नंबर 49 देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश भाषा कला एवं संस्कृति अकादमी को किस घाटी में छह सौ वर्ष पुरानी पांडुलिपि प्राप्त हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्पीति घाटी। स्पीति घाटी में इस तरह की चीजें पाई गई हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, फतेहपुर किला बंदला धार में नहीं है। The only coin special to Chamba Chakli है। क्वेश्चन नंबर 52, निम्न में से कौन प्रथम व्यक्ति था जिसने चंबा और भरमौर में पुरातत्व अवशेषों का परीक्षण किया था? So answer is general Cunningham.
पठियार और कनिहार में पाए गए प्राचीनतम पाषाण अभिलेखों की लिपि क्या है? सो लिपि इसकी ब्राह्मरी है। क्वेश्चन नंबर 54 इसका आंसर हो जाएगा सोतोन। क्वेश्चन नंबर 55 निम्न में से कौन सी घाटी बिना अपवाद किन्नौर ज़िले की सबसे विषम घाटी है? तिदोंग घाटी। क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं, निम्न में से किसे ज्येष्ठंग और कनिष्ठंग नाम दिया गया है? सो आंसर इज मलाणा गांवों की खा पंचायत के उच्च सदन एवं निचला सदन को। लाहौल स्पीति ने प्रति हेक्टेयर आलू उत्पादन में निम्न में से किस देश को दूसरे पायदान पर धकेल दिया है? नीदरलैंड को। सन 1817 में निम्न में से किस जगह का सर्वप्रथम वर्णन स्कॉटिश अफसर भाइयों की डायरी में मिला है? तो शिमला। क्वेश्चन नंबर 59 निम्न में से किस नदी घाटी में चार जिलों में नौ हजार दो सौ अंठावन गांवों के 1200 से अधिक पंचायतों में जलवायु परिवर्तन संवेदनशीलता का आकलन किया जा रहा? तो ब्यास। क्वेश्चन नंबर 60 परिवहन विभाग हिमाचल प्रदेश ने ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने के लिए निम्न में से कौन से वेब आधारित सॉफ्टवेयर लागू किया था? तो ये है सारथी। क्वेश्चन नंबर 61 देख लेते हैं। सन 1852 में दिल्ली टी स्टेट की स्थापना करने वाले बोटोनिकल गार्डन के अधीक्षक कौन थे? So doctor Jameson. Question number 62, after the after an intensive research and success of the project which district of HP is likely to emerge as pistachios ball of the state? यानी कि इसका मतलब ये हुआ पिस्ता उत्पादन प्रदेश में कौन सा अग्रणी है? तो आंसर किन्नौर हो जाएगा। बहुस्तरीय marketing company easy way with द्वारा स्थापित हिमाचल प्रदेश का प्रथम एमू प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? गंडवाल ऊना में है। क्वेश्चन नंबर 64 का आंसर हो जाएगा फ्रांसी, फ्रांसिस बुनार और T H Walker. Question number 65 जो है संघाई वाले में ये करेंट अफेयर का था, तो इसका आंसर हो जाएगा स्टेचू ऑफ यूनिटी। ये भी करेंट अफेयर का क्वेश्चन था, इसका आंसर मालदीव हो जाएगा। ये भी करेंट अफेयर का उस समय क्वेश्चन था, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। मैं इस पे ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा। हाँ, ये वाला भी क्वेश्चन करेंट का है, लेकिन हमें ये याद रखना होगा जो ब्रू और रिंगंग जो है ये लोग जो है <clears throat> त्रिपुरा में पाए जाते हैं, ये शरणार्थी अभी हैं त्रिपुरा में। What is the ranking of Indian passport in Henley passport index 2020? तो ये 84 था उस समय rank. Where is the headquarter of global tiger forum? ये स्टेटिक पोर्शन है, न्यू दिल्ली में है। B O I D Q I T क्या है जो हाल ही में खबरों में था? तो ये सीमाओं की डिजिटल निगरानी से रिलेटेड है। ये भी क्वेश्चन करेंट से है, इसका ये, ये हो जाएगा ऑप्शन ए स्थिर हो जाएगा। स्पेरो का जो स्टेटस है अभी स्थिर है, ना घट रहे हैं ना बढ़ रहे हैं। भारत ने किस देश के साथ, ये तो मालदीव से किया था, करेंट अफेयर है। ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में उस समय 140 रैंक था। किस प्रदेश सरकार ने एक परिवार एक नौकरी योजना शुरू की थी? तो सिक्किम इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं, ये भी <clears throat> Bharat में किन शहरों में गैर प्राप्ति वाले भारत में किन शहरों को गैर प्राप्ति वाले शहर कहते हैं? तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। भारत के किन शहरों को गैर प्राप्ति वाले शहर कहा जाता है? तो लगातार राष्ट्रीय परिवेश वायु गुणवत्ता मानकों की तुलना में खराब वायु गुणवत्ता दिखा रहे हैं। Question number 77 current affair था ये, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चाइना है ये। करेंट का क्वेश्चन है, किस देश ने मैच फिक्सिंग के, तो इसका श्रीलंका हो जाएगा। बड़ा दसेन जो है नेपाल से रिलेटेड क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का अभियान का विषय क्या था? बराबर के लिए प्रत्येक, करंट का क्वेश्चन है। The term operation car wash, ये भी करंट का है क्वेश्चन, ब्राजील हो जाएगा। कॉप 26 जो है मेजबानी देश कौन कर रहा है? तो ये यूके कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 83 देखते हैं, करंट का ही है, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से गरीबी को आधे से कम करना। क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं, करंट का ही क्वेश्चन है, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। ऑप्शन ए में <clears throat> ये है, विकासशील दुनिया में गरीबी से निपटने के सबसे प्रभावी तरीकों की खोज करना, ये था। क्वेश्चन नंबर 85 जो है, पर्यावरण में जारी होने वाले माइक्रोबाइट्स को लेकर बड़ी चिंता क्यों है? इसका आंसर हो जाएगा इन्हें समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र के लिए हानिकारक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 86, निम्न में से पिछले पाँच वर्षों में दुनिया में चावल का सबसे बड़ा निर्यातक कौन है? भारत है। ये यूपीएससी का रिपीटेड क्वेश्चन है। किस देश की राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान रख दिया गया है? तो कजाकिस्तान का अब जो कैपिटल है वो नूर सुल्तान हो गया है। क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं, निम्नलिखित में से किसको ब्रेटन वुड्स ट्विंस कहा जाता है? तो IMF and International Bank for Reconstruction and Development, इन्हें ट्विन ऑफ ब्रेटन वुड्स कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 89, 1 जनवरी 2019 को किस राज्य से अलग होकर, तो आंध्र प्रदेश जो है 25वां हाईकोर्ट बन गया है। अपने इंडिया में अभी कितने हाईकोर्ट्स हैं? तो 25 हाईकोर्ट्स हैं।
निम्न में से किस राज्य में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है? वेस्ट बंगाल में नहीं है, अभी चल रहा है कि वेस्ट बंगाल में हो जाए। अब जम्मू कश्मीर में भी खत्म हो गई है, क्योंकि जम्मू कश्मीर में, चूंकि जम्मू कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी हो गया है, तेलंगाना और कर्नाटका में है, तो इस क्वेश्चन को देख लेना होगा अपने को एक बार। 1959 में भारत में पहली बार किस राज्य ने पंचायती राज को अपनाया था? So answer is Rajasthan, correct answer. Panchayati Raj व्यवस्था के बारे में निम्न में से कौन सा सच है? दोनों सच है इसमें। Option B is correct answer. L M Singhvi जो है रिकमेंड क्या किए थे, तो ये इन्होंने किया था, इसमें सभी सही है। इन्होंने ये भी कहा था कि गांवों के एक समूह के लिए नया पं-, पंचायतें बनाई जानी चाहिए, पंचायती राज संस्थाओं के लिए संवैधानिक मान्यता और ग्राम पंचायतों के लिए अधिक वित्तीय संसाधन। तो option D is correct answer. Pahal scheme is related to LPG subsidy का प्रत्यक्ष अंतरण से है रिलेटेड। भारत के संविधान की किस अनुसूची के तहत खनन के लिए जनजातीय भूमि को निजी दलों को हस्तांतरित करने को शून्य और शून्य घोषित किया जा सकता है? तो फिफ्थ जो सूची है वो ट्राइबल पीपल से है। फिफ्थ और सिक्स जो शेड्यूल है ये दोनों ट्राइबल पीपल से है, तो इसमें सिक्स शेड्यूल दिख ही नहीं रहा, थर्ड नहीं होगा, नाइन्थ में कुछ नहीं है, ट्वेल्थ में तो कुछ नहीं है, मतलब कि तो होगा ही नहीं है। ट्वेल्थ जो सूची है ये म्यूनिसिपैलिटीज से है और इलेवेंथ जो है पंचायती राज से है। क्वेश्चन नंबर 96 इसमें देख लेते हैं। राज्यसभा कितने विचार के लिए भेजे गए वित्त विधेयक को लोकसभा द्वारा अधिकतम अवधि के लिए विलंबित कर सकती है? तो 14 दिनों तक ये मैक्सिमम विलंबित कर सकती है, अपने पास रख सकती है, नहीं तो वो ऑटोमेटिक पास हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 97, 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2002 जो हुआ था, इसमें हमने जो इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटीज जो था, पहले हमारे पास 10 फंडामेंटल ड्यूटीज थे जिसको कि हमने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया, जो जोड़े थे, और 86 अमेंडमेंट के द्वारा एक और फंडामेंटल ड्यूटीज को जोड़ा जाता है, जिसमें ये कहा गया है कि शिक्षा का अधिकार 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए मौलिक अधिकार होगा, यानी कि फंडामेंटल राइट्स भी है। अब हमारे पास टोटल इलेवेंथ फंडामेंटल ड्यूटीज है जो कि 51 ए, आर्टिकल 51 ए में लिखित हैं। क्वेश्चन नंबर 98 देख लेते हैं। National human right commission is a, इसका सही आंसर होगा statutory body. Extra constitutional body क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी क्या होता है, स्टैट्यूटरी बॉडी क्या होता है, पब्लिक प्राइवेट बॉडी क्या होता है, इस पे मैंने एक डिटेल्स वीडियो बनाया है, constitutional and non constitutional body वाला, आप वीडियो देख लीजिए, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। क्वेश्चन नंबर 99, किस केंद्रीय मंत्रालय ने सार्वजनिक सेवा के प्रभावी वितरण के लिए एक नया वेब पोर्टल सेंटर लॉन्च किया था? श्रम और रोजगार मंत्रालय करेंट का अफेयर है, यह भी करेंट का अफेयर है, इसमें तमिलनाडु सही आंसर हो जाएगा।